नमस्कार, e-हिंदीशाला में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आशा है कि आप सभी स्वस्थ होंगे। आइए आज की कक्षा की शुरुआत करें। आज हम जानेंगे कारक के बारे में। कारक यानी प्रीपोजिशंस बहुत ही आसान सी पहचान है, इतनी सरल कि आप कभी भी उन्हें भूल नहीं पाएंगे। लेकिन वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा, क्योंकि बहुत ही आसान सी TRICKS और TIPS भी बताई गई हैं, जिससे आप सरलता से कारक को याद रख सकते हैं। चलिए शुरुआत करें। ध्यान से इस वाक्य को पढ़िए। बंदर पेड़ बैठा है, मछली पानी रहती है। क्या ये वाक्य सही है? नहीं, यहाँ कुछ ना कुछ गड़बड़ है। शब्दों में आपस में कोई संबंध नहीं जुड़ रहा है। अब इस वाक्य को दोबारा से देखिए। बंदर पेड़ पर बैठा है, मछली पानी में रहती है। यहाँ पर और में लगने से जो शब्द हैं उनका संबंध आपस में क्रिया से जुड़ गया है। तो इससे हमने जाना कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से वाक्य के अन्य शब्दों के साथ उसका संबंध पता चलता है, उसे हम कारक कहते हैं। संज्ञा या सर्वनाम को क्रिया से जोड़ने वाले चिन्ह कारक या फिर परसर्ग कहलाते हैं। वो क्या है? ने, से, के लिए, को इत्यादि। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि कारक को किस प्रकार से याद किया जा सकता है। तो कारक को याद करने की क्या ट्रिक है, ध्यान से इसे पढ़िए। कर्ता ने कर्म को करण चिन्ह से मान, संप्रदान को के लिए अपादान से जान। काके की संबंध है अधिकरण में मान, हे अरे हो संबोधन है सदा रखें यह ध्यान। यदि आप इसे कविता की तरह याद कर लेंगे ना तो कभी आप कारक भूलेंगे और ना ही उनके चिन्हों को भूल पाएंगे। तो देख लिया आपने कितना आसान है कारक को उनके चिन्हों के साथ याद रखना। आइए अब जानें कारक के भेद कितने हैं। कारक के आठ भेद हैं। पहला है कर्ता कारक, दूसरा कर्म कारक, तीसरा करण कारक, चौथा संप्रदान, पांचवा अपादान, छठा संबंध कारक, सातवां अधिकरण कारक और आठवां है संबोधन कारक। आइए एक एक करके इनके भेदों के बारे में जानते हैं। पहला है कर्ता कारक। आप सभी जानते हैं कर्ता यानी काम करने वाला। जब हमने क्रिया पढ़ा था तब हमने यह जान लिया था कि काम को करने वाला कर्ता कहलाता है। देखिए, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया के करने वाले का बोध हो उसे कर्ता कारक कहते हैं। आइए उदाहरण से जानते हैं।
सरित समाचार सुन रहा है। मेघा ने आद्या को पढ़ाया, सौरभ ने क्रिकेट मैच देखा। यहाँ क्रिया से पहले कौन लगाकर यदि हम प्रश्न करें तो हमें कर्ता कारक मिल जाएगा। जैसे, समाचार कौन सुन रहा है? सरित। किसने पढ़ाया? मेघा ने। मैच किसने देखा? या कौन मैच देख रहा है? तो हमें उत्तर मिलता है सौरभ। तो इससे पता चलता है कि सरित, मेघा और सौरभ कर्ता हैं, यानी कि काम को करने वाले। तो इसका चिन्ह क्या है? ने। लेकिन कई बार ने का लोप भी हो जाता है, जैसे पहले वाक्य में यहाँ ने न होने पर भी आप जान सकते हैं कि सरित क्रिया को करने वाला है, क्योंकि कौन सुन रहा है का प्रश्न करते ही आपको उत्तर मिलता है सरित। इस प्रकार हमने जाना कर्ता कारक का चिन्ह है ने और कर्ता होता है क्रिया को करने वाला। आइए दूसरा भेद। कारक का दूसरा भेद है कर्म कारक और कर्म कारक का परसर्ग चिन्ह है को। कर्म क्या है? जिस पर काम का प्रभाव पड़ता है वो कर्म होता है। ये हमने क्रिया में जान लिया था। आइए उदाहरण से समझें। आया बच्चे को सुला रही है। माँ बच्चे को मिठाई देती है। पिताजी ने टोरा को साइकिल दी। यहाँ यदि हम क्रिया से पहले क्या और किसे लगाकर प्रश्न करें और हमें जो उत्तर मिले वो हमारा कर्म होगा। जैसे, माँ किसे सुला रही है? बच्चे को। माँ ने किसे मिठाई दी? बच्चे को। पिताजी ने किसे साइकिल दी? टोरा को। तो यहाँ बच्चा और टोरा क्या है? हमारे कर्म हैं, इन पर हमारी क्रिया का प्रभाव पड़ रहा है, फल पड़ रहा है। तो इससे हमने जाना कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप पर क्रिया का प्रभाव या फल पड़ता है उसे हम कर्म कारक कहते हैं। कभी-कभी को का लोप भी हो जाता है, जैसे मुकुल पुस्तक पढ़ता है। अब यहाँ पुस्तक को पढ़ता है नहीं लिखा गया है, परंतु यदि हम क्रिया से पहले क्या और किसे का प्रश्न करें तो हमें उत्तर मिलेगा पुस्तक। जैसे मुकुल क्या पढ़ रहा है या मुकुल किसे पढ़ रहा है, उत्तर मिलता है पुस्तक। तो पुस्तक क्या हो गया हमारा कर्म। तो क्रिया से पहले हमें प्रश्न करना है क्या और किसे। अगला कारक देखते हैं, करण कारक। करण का चिन्ह है से या के द्वारा, यानी जिसके द्वारा कर्ता काम करता है उसे हम करण कारक कहते हैं। जैसे उदाहरण से समझिए, विभा ने अपनी आंख से यह घटना देखी है। श्याम गेंद से खेलता है।
आदमी चोर को लाठी के द्वारा मारता है। यहाँ किसके द्वारा कार्य हो रहा है? आंख से, गेंद से और लाठी के द्वारा, यानी जो कर्ता है इनकी सहायता से क्रिया को कर रहा है। इस प्रकार इसकी परिभाषा हुई, जिस साधन के द्वारा क्रिया पूरी की जाती है उस संज्ञा को करण कारक कहा जाता है। आप समझ गए होंगे करण कारक क्या है, जिसके द्वारा कर्ता काम को करता है। इसका चिन्ह है से और के द्वारा। आइए अगला कारक देखें। संप्रदान कारक, यानी जिसके लिए क्रिया की जा रही है या जिसके लिए काम किया जा रहा है। इसका चिन्ह है के लिए। मामा जी विवेक के लिए उपहार लाए, भूखों के लिए भोजन बनाओ, नानी के लिए रामचरितमानस लानी है। यानी कर्ता किसके लिए काम कर रहा है? पहले वाक्य में विवेक के लिए, दूसरों में भूख के लिए और तीसरे वाक्य में नानी के लिए। तो संप्रदान कारक क्या हो गया? जिसके लिए क्रिया की जाती है। इस प्रकार परिभाषा हुई, जिसके लिए क्रिया की जाती है उसे संप्रदान कारक कहा जाता है। अगला कारक है अपादान कारक, जिसका चिन्ह है से। अपादान का अर्थ होता है अलग होना। यदि आपको याद हो तो अभी हमने कर्ण करण कारक में भी जाना था, से उसका परसर्ग था, परंतु वहाँ सहायता के लिए प्रयोग किया जाता है और यहाँ पर अलगाव के लिए। जैसे वृक्ष से पत्ते झड़ रहे थे, हिमालय से गंगा निकलती है, बच्चे अभी विद्यालय से निकले हैं। यहाँ पत्ते वृक्ष से अलग हो रहे हैं, गंगा हिमालय से अलग हो रही है और बच्चे विद्यालय से दूर हो रहे हैं। इस प्रकार हमने जाना कि जिस संज्ञा या सर्वनाम से किसी वस्तु का अलग होना ज्ञात हो उसे अपादान कारक कहते हैं। यानी किसी भी संज्ञा या सर्वनाम से कोई भी वस्तु दूर हो रही है, अलग हो रही है, इसका चिन्ह है से। संबंध कारक। संबंध का परसर्ग है का, के, की, यानी कि संबंध जोड़ने वाला। जो शब्दों का आपस में संबंध जोड़ने का कार्य करते हैं वो संबंध कारक हैं। जैसे घर की मालकिन सो रही है, ये रश्मि के खिलौने हैं, नदियों का जल अस्वच्छ हो रहा है। यहाँ मालकिन का संबंध घर से जुड़ रहा है, खिलौनों का रश्मि से और जल का नदियों से। इस प्रकार हमने जाना कि संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से किसी दूसरे शब्द के साथ उसका संबंध पता चलता हो उसे हम संबंध कारक कहते हैं। आप ध्यान रखिएगा, का, के, की संबंध कारक हैं। ये दो संज्ञा शब्दों का आपस में संबंध जोड़ते हैं।
अगला कारक है अधिकरण कारक और इसके विभक्ति चिन्ह है में और पर। अधिकरण का अर्थ क्रिया के होने का स्थान या आधार। आइए उदाहरण से समझें। मेज पर पुस्तकें रखी हैं। तुम्हारे घर में बहुत पौधे लगे हैं। बच्चा पलंग पर सोता है। यहाँ क्रिया का आधार जो है, जैसे कि पुस्तकें कहाँ रखी हैं, मेज पर। पौधे कहाँ लगे हैं, घर में। और बच्चा कहाँ सोता है, पलंग पर। तो इस प्रकार क्रिया के होने का स्थान या आधार क्या कहलाया, अधिकरण कारक। वाक्य में जिस शब्द के द्वारा कर्ता के आधार का बोध हो, वह अधिकरण कारक कहलाता है। आइए अगला कारक देखें। संबोधन कारक। ये हमारा अंतिम यानी आठवां कारक है और इसके जो विभक्ति चिन्ह है वो है हे, रे, अरे। इस प्रकार से हम किसी को पुकारने या चेतावनी के लिए इस प्रकार के जो संबोधन हैं उनका प्रयोग करते हैं। जैसे, ओ, वहाँ से दूर हट जाओ, भैया आप वहाँ सो जाइए, अरे अब आप कहाँ रहेंगे। इस प्रकार के जो संबोधन चिन्ह हैं उनके साथ में हमारा कौन सा चिन्ह लगता है? याद कीजिए, विस्मयादिबोधक चिन्ह। बिल्कुल ठीक कहा आपने। संबोधन कारक का प्रयोग किसी को संबोधित करने के लिए किया जाता है या उसे चेतावनी देने के लिए किया जाता है। तो ध्यान रखिएगा, सबसे आसान है संबोधन कारक, इसके बाद विस्मयादिबोधक चिन्ह लगता है और ये किसी को पुकारने या चेतावनी देने के लिए प्रयोग किए जाते हैं। आइए अब एक बार फिर से दोहरा लेते हैं। कारक, लक्षण और चिन्ह। कर्ता यानी जो काम को करे और इसका विभक्ति चिन्ह है ने। कर्म जिस पर क्रिया का फल पड़े या प्रभाव पड़े और इसका चिन्ह है को। करण कारक यानी काम करने का साधन जिसके द्वारा काम किया जा रहा हो और इसके चिन्ह है से और के द्वारा। संप्रदान जिसके लिए क्रिया की जाए, इसके चिन्ह हैं के लिए। अपादान जिससे कोई वस्तु अलग हो रही हो, अलग होने के अर्थ में इसका प्रयोग होता है और इसका चिन्ह है से। संबंध जो एक शब्द का दूसरे शब्द से संबंध जोड़े और इसके विभक्ति चिन्ह है का, के, की या रा, रे, री, जैसे मेरा, मेरी इत्यादि। अधिकरण जो क्रिया का आधार हो, इसके चिन्ह हैं में और पर। संबोधन जिससे किसी को पुकारा जाए या चेतावनी दी जाए, इसके चिन्ह हैं हे, अरे, हो।
तो ये तालिका आप ध्यान से देख लीजिए और समझ लीजिए। हमें आशा है कि आपको ये पाठ अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। अगली कक्षा में आपसे फिर से मुलाकात होगी। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और यदि आपने हमारे अन्य वीडियोस नहीं देखे हैं तो अवश्य देखिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी के लिंक दिए गए हैं। एक नए विषय के साथ शीघ्र ही आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए हम आपसे विदा चाहते हैं। विदा।